हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आपका स्वागत है eLearnam के इस यूट्यूब चैनल पे। जैसा कि आपको पता होगा कि अब हम डेली अब आपको लोगों के लिए जॉब पोस्ट कर रहे हैं अपने यूट्यूब चैनल पे, साथ ही साथ टेलीग्राम और ऐप पे, जिससे कि आपकी सारी क्वेरीज को सॉल्व किया जाए और आपको अपडेट रखा जाए। तो उसी कड़ी में आगे बढ़ते हुए ये जॉब है junior research fellow की, किसके अंदर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया मिनिस्ट्री है, ministry of environment forest and climate change, zoological survey of India के अंदर। और जॉब का लोकेशन होगा estuarine biology regional centre, Gopalpur on sea, Orissa. Advertisement number ये है। और आ, आगे बढ़ते हैं, ठीक है। जैसे कि बताया कि ये जॉब है junior research fellow की, estuarine biology regional centre, zoological survey of India, Gopalpur, Orissa में। इस जॉब की पोजीशन इनिशियली वन ईयर के लिए है और आपके परफॉर्मेंस के अनुसार इसको पाँच साल तक एक्सटेंड किया जाएगा। और लेकिन ये भी बता दें कि जो जॉब होगी पूरी टेम्प्रेरी बेसिस पे होगी, मतलब कि जब और जब प्रोजेक्ट कंप्लीट होगा तो इस जॉब को टर्मिनेट कर दिया जाएगा, मतलब जब तक ये प्रोजेक्ट रहेगा तब तक ये जॉब रहेगी। साथ ही साथ जब दो साल पूरे होंगे तो आपका जो जेआरएफ है वो एसआरएफ में कन्वर्ट किया जाएगा और जो एक्सपर्ट कमेटी है वो इस पर डिसीजन लेगी कि आपका JRF expert JRF SRF में कन्वर्ट करना है कि नहीं आपके परफॉर्मेंस के अनुसार, ठीक है। इसके अंदर वन वैकेंसी है और इसके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन क्या है, master degree in zoology, life science, marine biology, ठीक है। मतलब कि आपकी जो मास्टर डिग्री होनी चाहिए किसमें होना चाहिए, zoology, life science, marine biology, और साथ ही साथ जूलॉजी जो है आपका एक मेजर सब्जेक्ट रहना चाहिए ग्रेजुएशन लेवल पे, ठीक है। और डिजायरेबल क्वालिफिकेशन की बात करें, डिजायरेबल क्वालिफिकेशन का मतलब है कि अगर ये क्वालिफिकेशन आपके पास हैं तो एक एडेड एडवांटेज होंगे आपके सिलेक्शन में, ये कोई ज़रूरी नहीं है। तो डिजायरेबल क्वालिफिकेशन किस्म किसमें होना चाहिए, टैक्सोनॉमी, सिस्टमेटिक्स, जूलॉजी या अलाइड सब्जेक्ट रिलेटेड, ठीक है। अब नेक्स्ट बात करते हैं रेमुनरेशन यानी पेमेंट की। पेमेंट जो आप होगी होगी ट्वेल्व थाउजेंड per month, साथ ही साथ आपको एच आर ए मिलेगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अकॉर्डिंग, ठीक है। ट्वेल्व थाउजेंड के साथ साथ एच आर ए कुछ दिया जाएगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अकॉर्डिंग, ठीक है। और जॉब डिस्क्रिप्शन क्या है, जॉब मतलब कि जो जे आर एफ होगा उसको फील्ड सर्वे कंडक्ट करना पड़ेगा कोस्टल एरियाज में, प्रोटेक्टेड एरियाज में, इको सेंसिटिव जोन्स में, और साथ ही साथ आपको फिजिकली फिट होना हो, चाहिए होगा, मतलब कि आपको बहुत वॉक वॉकिंग करनी पड़ सकती है, साथ ही साथ आपको डीएनए बार कोडिंग वगैरह करनी पड़ेगी।
आगे बढ़ते हैं जनरल इंस्ट्रक्शन की तरफ। इसमें एज लिमिट क्या होनी चाहिए, 28 ईयर्स, मतलब 28 से आपकी एज ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन, मतलब जिस दिन लास्ट डेट ऑफ एप्लीकेशन है उस दिन आपकी एज 28 ईयर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। साथ ही साथ जो एस सी, एस टी और O B C non creamy layer women physically challenge application, इनके लिए एज रिलैक्सेशन मिलेगा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के रूल से। जैसे कि ओबीसी को 3 इयर्स का रिलैक्सेशन मिलता है, एस टी एस सी को 5 इयर्स का रिलैक्सेशन मिलता है। नेक्स्ट है, इन्होंने बोला है कि जो कैंडिडेट्स शॉर्टलिस्ट होंगे वो शॉर्टलिस्ट किए जाएंगे उनके क्वालिफिकेशन, मतलब पोस्ट ग्रेजुएट, ग्रेजुएट परसेंटेज और एक्सपीरियंस के अनुसार। साथ ही साथ ये भी उन्होंने कहा है कि क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस पूरी तरह से श्योर नहीं करेंगे कि आपको आपका सिलेक्शन होगा कि नहीं। नेक्स्ट बात करते हैं कि जो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट होंगे, शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट को इन्फॉर्म कैसे करेंगे, वो इन्फॉर्म करेंगे थ्रू ईमेल और स्पीड पोस्ट्स के थ्रू। और बत-, ये भी बताया गया है कोविड नाइन्टीन सिचुएशन जैसी रहेगी उस हिसाब से मोड ऑफ इंटरव्यू डिसाइड किया जाएगा। मतलब कोविड नाइन्टीन सिचुएशन अगर सीवियर रहती है तो जो, जो इंटरव्यू होगा वो वीडियो कॉन्फ्रेंस मोड के अनुसार होगा, ठीक है। इसके लिए आपको ऑनलाइन इंटरव्यू का अरेंजमेंट खुद से करना पड़ेगा। नेक्स्ट बात करते हैं फोर्थ पॉइंट की। इसमें जो, अ, इंटरव्यू के दौरान आपकी वेरी-, ओरिजिनल डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन होगी और मतलब कि सारे डॉक्यूमेंट्स आपके ठीक होने चाहिए और कोई भी मिस रिप्रेजेंटेड नहीं होना चाहिए। फिफ्थ पॉइंट ये कह रहे हैं कि जो जॉब लोकेशन होगी स्ट्रोइन biology रीजनल सेंटर में होगी, मतलब आपकी पोस्टिंग यहाँ पे होगी सिलेक्शन के बाद। जो, जो जॉब एप्लीकेशन होगा आपको इस वेबसाइट लिंक पे मिल जाएगा। ये वेबसाइट की लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में देंगे देंगे और साथ ही साथ ये आप, अ, इस, इस ये जो फॉर्म दिया है इन्होंने, ये हम अपने टेलीग्राम चैनल पे पोस्ट कर देंगे। आपने अगर हमारा टेलीग्राम चैनल अभी तक ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का नाम है eLearnam। नेक्स्ट बात करते हैं अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए आपको ये फॉर्म फिल करना होगा। फॉर्म फिल करने के बाद आपको बाकी डॉक्यूमेंट्स जैसे educational qualification, research experience, proof of date of birth, और अगर आप कहीं पहले से एम्प्लॉय हैं तो आपको एक नॉन ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी देना पड़ेगा। ये सारे डॉक्यूमेंट्स आपको इस एड्रेस पे पोस्ट करने हैं 4 अक्टूबर तक, ठीक है। और अगर पेंडेमिक सिचुएशन को देखते हुए इन्होंने ये बोला कि आप एडवांस कॉपी ईमेल कर सकते हैं। आपको दोनों करना है, ईमेल भी करना है और पोस्ट भी करना है। ईमेल इसलिए करना है ताकि अगर 4 तक नहीं पहुंचता तो ईमेल आपका पहुंच जाए। और जो जियोलॉजिकल सर्वे के डायरेक्टर होंगे उनके पास पूरा राइट होगा सिलेक्शन और रिजेक्शन की, ठीक है। ये एप्लीकेशन पोस्ट है।
और बात कर लें कि जैसे हमने बताया फेलोशिप की, तो फेलोशिप आपको ट्वेल्व थाउजेंड पर मंथ मिलेगी और and at the end of two years अगर आपका परफॉर्मेंस अच्छा होता है तो आपकी एस आर एफ, आपका जो जे आर एफ है एस आर एफ कन्वर्ट का होगा और फेलोशिप होगी फोर्टीन थाउजेंड की, ठीक है। जे आर एफ और एस आर एफ की टोटल ड्यूरेशन फाइव ईयर्स की होगी। आपको ऐसा एच आर एफ भी मिलेगा, साथ साथ आपको कंटीजेंसी ग्रांट भी मिलेगी। कंटीजेंसी ग्रांट में जैसे आपको होगा एक्चुअल ट्रेन फेयर मिलेगा, मतलब कि आप कहीं फील्ड वर्क के लिए जा रहे हैं वगैरह वगैरह, डेली अलाउंस मिलेगा आपको, ठीक है। आपको सेमिनार्स अटेंड करने के लिए पेपर्स एक्सेप्ट करेगा उसके लिए भी ग्रांट मिलेगा, ताकि और केमिकल्स, कंज्यूमर, बुक, सॉफ्टवेयर अगर रिसर्च के बाद जो यूज़ होते हैं उनके लिए भी कंटीजेंसी ग्रांट मिलेगी, ठीक है। तो एक बार फिर मैं ब्रीफ समरी दे दे रहा हूँ। ये जॉब है junior research fellow की, ministry of environment forest climate change zoological survey of India के अंडर। जॉब का लोकेशन होगा estuarine biology regional centre Gopalpur Orissa में, ठीक है। और एजुकेशनल क्वालिफिकेशन आपकी होनी चाहिए master degree zoology life science marine biology. आपको ये फॉर्म फिल करना है और दिए गए एड्रेस पे पोस्ट करना है, ठीक है। थैंक यू। और, और भी जॉब अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ। अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो तुरंत सब्सक्राइब करिए और पाइए latest job update, PhD updates और साथ ही साथ थ्योरी कोर्सेज। Thank you.